आज तो थंबनेल ही देख के समझ में आ गया होगा कि आज मैं क्या बनाने वाली हूँ। इतनी इजी आइसक्रीम कि बड़े क्या बच्चे सभी आसानी से बना लेंगे और एक बार आप देख लेंगे तो बिना बनाए रह भी नहीं पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज बनाते हैं 5 स्टार टॉफ़ी से आइसक्रीम। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें। 5 स्टार टॉफ़ी से आइसक्रीम बनाने के लिए सबसे पहले लेना होगा 5 स्टार। आप कोई भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे आज 10 रुपये वाली 5 स्टार ली हूँ, जो आसानी से मार्केट में मिल जाती है और सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आती है। अब सारे चॉकलेट को हमें रैपर से निकालना है। आज मैं यहाँ पे मोल्ड का यूज़ नहीं कर रही हूँ, इसी रैपर में आइसक्रीम जमाऊंगी। तो इस तरह से रैपर को सीजर से कट करें और आसानी से चॉकलेट को इस तरह से निकाल लें। इस 5 स्टार का टेस्ट भी एकदम चॉकलेटी होता है और चॉकलेटी के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा यम्मी भी लगता है। अब हमने सारे चॉकलेट को रैपर से निकाल लिया है। अब एक पैन में 1 कप दूध डालेंगे और दूध को गर्म करेंगे। दूध को कितना गर्म करना है, दूध को बस उतना ही गर्म करें जैसे ही आप उंगली डालेंगे और उंगली डाल के आप सहन कर ले रहे हैं, बस उतना ही गर्म करना है। अब ये दूध गर्म हो गया है। अब इस गर्म दूध में क्या करेंगे, इस तरह से चॉकलेट को तोड़ के डाल देंगे। रफली तोड़ना है, ऐसा कुछ नहीं है, जैसा इच्छा हो उस तरह से आप तोड़ के डाल दें, क्योंकि हमें तो मेल्ट ही करना है। अब सारे चॉकलेट को दूध में डाल के बस इस तरह से मिक्स कर देना है। 5 मिनट में मिक्स करेंगे, 5 मिनट में आसानी से सारा चॉकलेट मेल्ट हो जाएगा। बस 5 मिनट हो गया है, थोड़ा-थोड़ा दूध में दिख रहा है कि मेल्ट नहीं हुआ है, तो बस 2 मिनट के लिए और मेल्ट कर लेंगे। इस तरह से मिक्स करेंगे, आसानी से मेल्ट हो जाएगा। अब ये पूरा मेल्ट हो गया है। अब मेल्ट हो गया है, अब इसे थोड़ा देर ठंडा होने के लिए पूरे अच्छे से छोड़ देंगे, मतलब एकदम नॉर्मल कर लेंगे। अब ये पूरा दूध एकदम अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसे हम एक कप में डाल लेंगे। अब चॉकलेट के रैपर को लेना है और, और इस रैपर को एक ग्लास में, कप में, किसी में डाल दें। अब बस, अब जो हमने चॉकलेट का दूध रेडी करके रखा है उस दूध को इस तरह से फील कर देंगे। अब एक फील हो गया है, बाकी का भी हम सेम इसी तरह से फील कर लेंगे। बस अब ये तीनों फील हो चुका है। अब फील करके बस इस तरह से कप ग्लास में ही छोड़ दें। अब थोड़ा सा मिक्सचर बच चुका है तो अब एक डिस्पोज़ल वाला कप लेंगे। अब इस तरह से डिस्पोज़ल वाले कप में भी फील कर देंगे। अब इस तरह से फॉयल पेपर से कवर करेंगे और कवर करके इसमें स्टिक डाल देंगे। आप इस प्रोसेस से भी आइसक्रीम बना सकते हैं। अब लेनी है आइस स्टिक। यदि आपके पास आइस स्टिक नहीं है ना तो स्पून भी डाल सकते हैं। बस इस तरह से आइस स्टिक तीनों में डाल देंगे।
अब तीनों में हमने आइस स्टिक डाल दिया। अब इसे फ्रीजर में ओवरनाइट के लिए डाल के रख देंगे कि अच्छे से आइसक्रीम जम जाए। अब हमने फ्रीजर से निकाल लिया है, आइसक्रीम अच्छी तरह से जम चुका है। अब इसे हम डिमोल्ड करेंगे इस तरह से। अब मैं आपको एक आइसक्रीम निकाल के दिखाती हूँ कितनी अच्छी तरह से जमा है ये। एकदम सस्ते का जुगाड़ है, सस्ते में चॉकलेट आइसक्रीम बन के रेडी हो जाता है और एकदम टेस्टी लगता है खाने में। तो आप इस तरीके से आसानी से 5 स्टार टॉफ़ी से आइसक्रीम बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप आसानी से चॉकलेट आइसक्रीम घर पे बना सकते हैं। आप क्यों, आपके बच्चे भी आसानी से बना लेंगे, एकदम ईजी है ना। अगर फ्रेंड्स आज की ये आइसक्रीम की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।